हेलो दोस्तों, मैं हूं उदय रंजन और आज इस वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो चलिए मैं सबसे पहले तो ये बता दूं कि अगर आप लोगों ने अपने वीडियो पे सीसी ऑप्शन ऑन नहीं किया, जिसको हम लोग क्लोज्ड कैप्शन बोलते हैं, तो अगर सीसी आप लोगों ने ऑन नहीं किया है तो आप लोग सीसी ऑन कर लीजिए, आपको हिंदी में सबटाइटल मिलेगा और नीचे आप सबटाइटल में ज़्यादा समझ पाइएगा दोस्तों। चलिए यहाँ पे ALOK INDUSTRIES का मैं एनालिसिस स्टार्ट करता हूँ और मैं यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पे मैं गारंटी देना चाहता हूँ कि अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो यहाँ पे मैं एक ऐसी चीज़ बताने वाला हूँ, इस वीडियो में एक ऐसी चीज़ बताने वाला हूँ जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा। ये टेक्निकल एनालिस्ट लोग जानते हैं और ये चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। किसी भी शेयर पे आप इस चीज़ को लगा सकते हैं और ये कौन सा चीज़ है मैं आपको टेक्निकल चार्ट पे लगा के दिखाऊंगा दोस्तों। चलिए मैं वन डे का यहाँ पे चार्ट दिखा लेता हूँ। मेरा कर्सर देखते रहिए आप लोग। तो कर्सर के सामने यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि आज ये 27.650 पे ये क्लोज हुआ है। मैं यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस पे जाता हूँ और टेक्निकल एनालिसिस पे मैं चार्ट को यहाँ पे बड़ा कर लेता हूँ और चार्ट को मैं यहाँ पे बड़ा करूँगा तो देखिए यहाँ पे पूरा चार्ट ओपन होके आ गया। और मैं क्या करूँगा, यहाँ पे कैंडल स्टिक चार्ट ले लूँगा। देखिए ये हमारा है, ये कल का ये कैंडल था और ये हमारा आज का कैंडल है। आज का डेट क्या है दोस्तों, यहाँ पे देख लीजिए। ये कैंडल पे मैंने क्लिक किया तो तीन एक दो हज़ार चौबीस, तीन एक दो हज़ार चौबीस को यहाँ पे एक कैंडल बना है, जो कि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है आपको आप लोगों के लिए। तो मैं यहाँ पे आपको एनालिसिस बताने वाला हूँ, आप लोग वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। और यहाँ पे इसमें क्या-क्या कॉम्बिनेशन आप लोग लगाइएगा और कैसे पता कीजिएगा कि ये, ये जो वॉल्यूम है और ये जो चार्ट है और इसका जो प्राइस एक्शन है वो सस्टेनेबल है कि नहीं। सबसे बड़ा मेरा यही आंसर है उस क्वेश्चन का जिसने, जिन्होंने पूछा था, इन्वेस्टर्स ने पूछा था कि ये सर ये प्राइस सस्टेन करेगा कि नहीं। ये प्राइस आप लोग को बताने वाला हूं कि जो ये प्राइस है वो सस्टेन करेगा कि नहीं, ये इस एनालिसिस में हम लोग को पता चलेगा दोस्तों। चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पे जाता हूँ इंडिकेटर पे। इंडिकेटर में मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे वॉल्यूम का आप लगा लीजिए। देखिए वॉल्यूम आप लगाइएगा, वॉल्यूम पहले से लगा रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप जाके ये वाला वॉल्यूम आप लगा लीजिए। तो देखिए वॉल्यूम मैंने लगा लिया, वॉल्यूम का चार्ट, और देखिए ये हो गया मेरा एक वॉल्यूम। नीचे आपको यहाँ पे वॉल्यूम दिखाई दे जाएगा। चलिए ये देखिए यहाँ पे नीचे अगर आप लोग देख सकते होंगे तो ये वॉल्यूम का चार्ट यहाँ पे, ये एक इंडिकेटर है वॉल्यूम। तो वॉल्यूम का इंडिकेटर देखिए यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ा है। आज के डेट में जो वॉल्यूम है वो वॉल्यूम बढ़ा, बढ़ा है। कल के डेट में कितना वॉल्यूम था तो 16.890 मिलियन, मिलियन में होता है, 1 मिलियन में 10 लाख होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सिक्सटीन पॉइंट नाइन के आसपास में जो वॉल्यूम था, आज बढ़ के वो वॉल्यूम 19.073 मिलियन हो गया है दोस्तों। ये बहुत ही बड़ा ज़्यादा वॉल्यूम है और ये वॉल्यूम किस ओर आपको इंडिकेट कर रहा है ये भी देखना होगा। सबसे पहली बात तो आप ये देख लीजिए कि यहाँ पे ये जो कैंडलस्टिक चार्ट है वो एक inverted hammer, inverted hammer candlestick chart है और वो इन्वर्टेड हैमर यहाँ पे प्राइस नीचे आने का एक संकेत होता है। चलिए यहाँ पे देखते हैं।
और भी दूसरा मेरा इंडिकेटर है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए, दूसरा इंडिकेटर आप लोग देख लीजिए दोस्तों। यहाँ पे मैं आपको सबसे पहला, अगर आप इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पे आप जा रहे हैं तो एक्यूमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन, ये देखिए आपको यहाँ पे आपको पता चलेगा कि ये इसमें एक्यूमुलेशन हो रहा है कि डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है। एक्यूमुलेशन मतलब कि बाइंग हो रहा है, डिस्ट्रीब्यूशन मतलब कि सेलिंग हो रहा है, मतलब उसको डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है और हटाया जा रहा है, ठीक है दोस्तों, सेल करके। तो चलिए यहाँ पे देखिए सबसे फर्स्ट डे ये वाला हम लोग इस दो कैंडल पे सिर्फ बात करेंगे और इसी दो कैंडल से मैं आपको, अ, इसका सारांश, इसका समरी निकाल के बताऊंगा दोस्तों। यहाँ पे देखिए ये जो वॉल्यूम था, ये यहाँ पे जो एक्यूमुलेट हुआ था, ये वाला मेरा कर्सर आप लोग देखते रहिएगा, एक्यूमुलेशन हुआ था यहाँ से लेके ये वाले पॉइंट से लेके यहाँ तक, ये हमारा एक <coughs> एक्यूमुलेशन फेज है। लेकिन जब आप सेकेंड डे जाते हैं, यहाँ पे जो इन्वर्टेड हैमर बना हुआ है, सेकेंड डे आप जाते हैं तो इसका मतलब आज डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है दोस्तों। सबसे बड़ी बात है कि आज इसमें डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है और डिस्ट्रीब्यूशन इसमें छोटा मोटा नहीं हुआ है, बहुत ही ज़्यादा बड़ा डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है दोस्तों। ये एक, अ, यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है और बहुत ही ज़्यादा सेलिंग इसमें प्रेशर है, ठीक है। तो इसीलिए इसका प्राइस तो भागा 29 तक, इसमें सर्किट लगने को था, लेकिन यहाँ पे प्राइस नीचे की तरफ में आया, इन्वर्टेड हैमर बना और ये गैप अप ओपन हुआ था और गैप अप ओपन कभी भी सस्टेन नहीं करता है दोस्तों, गैप अप ओपन हमेशा डाउन जाता ही है। देखिएगा मैं इसमें बता दे रहा हूं कि इसमें बहुत ही मतलब कि एक नेगेटिव मूवमेंट आने वाला है और वो ये जो प्राइस है ये सस्टेन नहीं करने वाला है दोस्तों। देखिए ये मेरा एनालिसिस बोल रहा है, मैं कोई गारंटी नहीं दे रहा हूँ और इसमें कोई कुछ नहीं बताऊंगा कि ये आ, मतलब कितना नीचे आएगा क्या नहीं हो, आप होल्ड कीजिए कि सेल कीजिए, इसमें कुछ नहीं, मैं आपको एनालिसिस बता रहा हूँ। उस एनालिसिस के तौर पर आपको यहाँ पे डिसीजन लेना है कि आपको करना क्या है दोस्तों। यहाँ पे देखिए ये वाला जो एक्यूमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन है, एक्यूमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन हमारा टोटली डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है, टोटली डिस्ट्रीब्यूशन के फेज में आ चुका है और यहाँ पे सेलिंग प्रेशर इसमें ज़्यादा बढ़ गया है। चलिए दोस्तों मैं गूगल पे जाके आपको दिखा देता हूँ accumulation and distribution, accumulation and distribution और इसमें टेक्निकल इंडिकेटर, इंडिकेटर आ गया यहाँ पे। चलिए यहाँ पे इंडिकेटर मैं आपको बता देता हूँ। देखिए इन्वेस्टोपीडिया पे मैं हूँ और यहाँ पे सबसे फर्स्ट लाइन आप लोग यहाँ पे पढ़ेंगे, what is accumulation distribution indicator. Indicator क्या है ये, तो यहाँ पे देखिए the accumulation distribution indicator is a accumulative indicator that uses volume and price to assess whether a stock is being accumulated और डिस्ट्रीब्यूटेड। देखिए वॉल्यूम को भी यूज करता है और प्राइस को भी यूज यूज करता है। ये लोग वॉल्यूम पे भी ज़्यादा काम करते हैं, वॉल्यूम और प्राइस एक्शन को मिला के यहाँ पे अक्यूमुलेशन और डिस्ट्रीब्यूशन का इंडिकेटर बनाया जाता है दोस्तों। चलिए यहाँ पे the AD accumulation distribution measure seeks to identify divergence between the stock price and the volume flow. This provides insights into how strong a trend is. ये बताता है, इनसाइट बताता है कि ये ट्रेंड कैसा है, ये सस्टेन करने वाला है या नहीं करने वाला है। If The price is rising, price तो बढ़ रहा है but the indicator is falling. देखिए यहाँ पे मैं आपको बता दूं, प्राइस is rising, price बढ़ रहा है लेकिन indicator is falling, indicator is falling, price is rising but indicator is falling, तब क्या होता है, indicator is falling, then it suggest that buying or accumulation volume may not be enough to support the price rise and a price decline could be forthcoming. मतलब प्राइस डिक्लाइन इसमें आ सकता है। और अगर देखिए ये वाला आप लोग ध्यान से पढ़ लीजिएगा दोस्तों, then it suggest that buying और accumulation volume may not be enough to support the price rise and price decline could be forthcoming. Price decline इसमें आने ही वाला है, ऐसा इसमें बोला जा रहा है। देखिए तो दोस्तों यही था मेरा एनालिसिस। मैं यहाँ पे इस पे अब जाके बियरिश हूँ और यहाँ पे थोड़ा सा मार्केट प्राइस इसका ये, डिक्लाइन हो सकता है और यहाँ से नीचे आ सकता है दोस्तों। तो आज जिन्होंने बाई किया है उन्हों उनके लिए मैं सजेस्ट करना चाहता हूँ और उनके लिए मैं एनालिसिस बताना चाहता हूँ कि आप लोग इसमें अगर मान लीजिए थोड़ा प्राइस इसमें बढ़ता है, आप लोग को मिलता है, अगर पाँच दस परसेंट का जो भी प्रॉफिट मिलता है आप लोग इसको बुक करके निकल सकते हैं और अपने अपने एडवाइज़र से जाके पूछ लीजिए इसके बारे में कि इसमें करना क्या है और तब जाके एक डिसीजन लीजिएगा। मैं इसके एनालिसिस के तौर पे आपको बस इन्फॉर्म कर रहा हूं कि इसमें एक नेगेटिव मूवमेंट आने ही वाला है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे जो इंडिकेटर है, दो इंडिकेटर जो मेजर इंडिकेटर हैं यहाँ पे वॉल्यूम और एक्यूमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन, इसको अगर आप ऐड करके देखिएगा, देखिए कभी भी हम लोग डॉक्टर के पास जाते हैं तो कॉम्बिनेशन, दवाई का कॉम्बिनेशन जो होता है तो वो डॉक्टर्स को ही पता होता है। हम लोग सिर्फ बुखार का दवाई खा लेते हैं अगर बुखार लगा है तो, लेकिन नहीं, उसमें एक कॉम्बिनेशन होता है और वो कॉम्बिनेशन अगर आप लगा के चलिएगा तो यहाँ पे बीमारी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा दोस्तों। तो वही चीज़ मैं यहाँ पे लगाता हूँ। ये देखिए फर्स्ट तो गैप अप ओपन हुआ है और यहाँ पे इन्वर्टेड हैमर बना है और उसके बाद यहाँ पे एक्यूमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन भी नेगेटिव बता रहा है। इसका मतलब इसमें एक छोटा सा या बड़ा बोलिए तो यहाँ तक कम से कम 25 तक इसमें करेक्शन आने वाला है और इसमें जल्द ही करेक्शन ये देखने को मिल सकता है दोस्तों। तो अगर वीडियो लाइक, वीडियो अगर अच्छा लगे तो आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों मेरा चैनल। और अगर कुछ भी इसमें डाउट आता है आप लोग मुझे कमेंट कीजिए, और अगर किसी और शेयर पे अगर आपको एनालिसिस जानना हो तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं ज़रूर उस पर एनालिसिस बताऊंगा और ज़रूर उस पर वीडियो बनाऊंगा दोस्तों। Thank you so much.